नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे लॉकडाउन के दौरान E-Pass के माध्यम से गाड़ियों की जो सुविधा दी गई है उसके बारे में, आखिर हम उसके E-Pass की सुविधा जो है हम कैसे ले सकते हैं। बिहार में कोरोना का कहर लगातार जारी है। ऐसे में प्रदेश में 15 मई तक के लिए लॉकडाउन का ऐलान किया गया है, जिसमें सड़क पर चलने वाले वाहनों और पैदल चलने वालों को भी मनाही कर दिया गया है। लेकिन अगर किसी विशेष परिस्थिति में अगर किसी विशेष कार्य के लिए घर से बाहर निकलना है और किसी खास जगह पर जाना है तो ऑनलाइन आवेदन देकर E-Pass बनवा सकते हैं। आइए सबसे पहले जान लेते हैं हम E-Pass बनवाने के बारे में कि आखिर हम उसे कैसे बनवाएंगे और उसमें किन किन कागजातों की ज़रूरत होगी। इस पूरी प्रक्रिया के लेकर आपको किसी भी दफ्तर का चक्कर काटने की ज़रूरत नहीं है। पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन है और आपको सिर्फ अपने पास ज़रूरी कागजात रखने हैं, जिसकी जानकारी और जिसके अटैचमेंट की डिमांड ऑनलाइन आवेदन के दौरान आपसे की जाएगी। जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो आपको आपका नाम, पता और अन्य महत्वपूर्ण जानकारियाँ आपसे मांगी जाएगी। इसके साथ ही आपसे वाहन की पूरी जानकारी मांगी जाएगी। इसके बाद आपसे यह भी पूछा जाएगा कि आप कहाँ जा रहे हैं, क्यों जाना चाहते हैं। आपसे यह भी पूछा जाएगा कि किस जगह से किस जगह तक जाना चाहते हैं और कब से कब तक जाना है। इसके साथ ही वाहन में उपस्थित रहने वाले यात्रियों की संख्या के बारे में पूछा जाएगा। इसके अलावा आपके घर के किसी सदस्य ने पिछले तीन माह में विदेश यात्रा की है या नहीं, घर में अगर कोई कोरोना पॉजिटिव है तो उसकी पूरी जानकारी देनी होगी। बिहार के बाहर यात्रा करने वाले घर के किसी भी सदस्य के पिछले तीन माह की जानकारी आपको उस फॉर्म में बतानी होगी। आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि उस फॉर्म में आप क्या-क्या अटैच करेंगे, किन-किन कागजातों की ज़रूरत होगी। तो आवेदन को अपनी पासपोर्ट साइज फोटो के अलावा आधार कार्ड और यात्रा की वजह के संबंधित कागजात आवेदन फॉर्म के साथ अटैच करने होंगे। इस पूरी प्रक्रिया अपने मोबाइल के जरिए भी आप आसानी से कर सकते हैं। आइए आप जान लेते हैं कि प्रदेश में जारी लॉकडाउन के दौरान E-Pass कैसे बनवा सकते हैं। तो बिहार सरकार ने इलेक्ट्रॉनिक पास बनवाने के लिए एक पोर्टल के जरिए आवेदन करने की प्रक्रिया लोगों के लिए जारी की है। यह portal service online dot Bihar dot G O V dot in पर है। इस लिंक पर क्लिक करके आवेदन पत्र खोलने के बाद आवेदक को सभी अनिवार्य सूचनाएं भरनी जरूरी होगी, जो कि हमने उपयुक्त में आपको बताई है। आवेदन भरने के बाद एक बार उसे आप अच्छी तरह से ज़रूर चेक कर लें। इसके बाद ज़रूरी अटैचमेंट यानी कि कागजात आपसे मांगे गए हैं उसे अटैच करना होगा, जिसका जिक्र हमने ऊपर में किया है। इसके बाद आप सबमिट बटन दबाएंगे, जिसके जरिए आपके ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। इलेक्ट्रॉनिक पास जारी होने की सूचना आपको रजिस्टर्ड ईमेल और मोबाइल पर एक लिंक के जरिए प्राप्त होगी। इस लिंक पर जब आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपके पास E-Pass जनरेट हो जाएगा, जिसे लेकर आप अपने विशेष कार्य को पूरा कर सकते हैं। Bihari news आपसे एक बार फिर यह अपील करता है कि अत्यंत जरूरी होने पर ही E-Pass के जरिए आवेदन करें, अन्यथा घर में रहें और सुरक्षित रहें। लॉकडाउन लगाने का सरकार का निर्णय सिर्फ इसलिए है कि लोग आपस में कम मिलें, ताकि संक्रमण की चेन टूट सके और जल्द से जल्द अपना बिहार पहले की तरह खुली हवा में सांस ले सके।
तो ये थी E पास को लेकर जानकारी। जब आप लॉकडाउन के दौरान अगर किसी विशेष परिस्थिति में कहीं जाना है तो इस दौरान आप E पास की सेवा ले सकते हैं और इस E पास के जरिए आप एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।